नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स करता था अंकरी गुड़ बट नॉट परफेक्ट कुछ कमी आये मुझे दुम्हे वताता हूं के यह जो फ्रेज से ना यहां पे फिंगर बीचों भी चोनी चीज़ें और स्ट्रिंग्स को प्रापर प्रैस करना है ओके और यह जो पिक है ना इसको वन गो में स्ट्राइक करना है ऐसे ड्राइग नहीं करना है ओके जस्ट अचिक एंड रिमूव इट कुछी तो देखो अभी मैं बताता हूं तुम्हें चलो आज की क्लास होगा और घर पे जाके प्रैक्टिस करना हां ओके आश्य शंपिन लेकिन मैं प्रफली गिटार बजाना कब सिख पाऊंगी I mean किसी सौंग पर क्योंकि आप तो जानते हैं नेक्ट मंत मेरे कॉलेज में प्रोग्राम में मुझे इसमें गिटार बजाना है तान्या बेटा भी तुम्हें एक ही महिना तो हुआ है गिटार सीखते हुए और देखा जाये तो उस हसाफ से तुम बहुत अब तक तुम बजाना सीख जाओगी दोट बड़ी पड़ घर पर प्रैक्टिस करते रेना कम से कम दो ती घंटा डेली ओके अंकर चलो बाई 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 कहा रह गया यार हमेशा लिए कहा रह गया था? सुरी यार बलेट हो गया अप हमेशा गया तेरा चल अब अच्छा सुनना वो मम्य अपाज घर पर नहीं है तुम कासिया बद गया है मामा के या तो खर चलें एंज्वाय करेंगे नहीं यार मैं ममी को क्या बोलूँगी? आदे ना कोई बाई आ हमेशा की तरह चल ठीक है प्यार में इतना तो करना ही पड़ेगा तुम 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 यहां क्या करने आयो? कितनी बार मना किया है शेखर तुम्हें कि यहां मत आया करो रोहिनी मैं तान्या से मिलने आया था कल उसका बढ़डे सूचा उसको विष्ष कर लूगा इस बाने उसको देख भी लूगा देखो रोहिनी यह बाद ठीक है कि तुम्हारा मेरा तलाक हो चुक है लेकिन जितना हक तान्या के उपर तुम्हारा है उत्ता हक मेरा भी है अग तो तुम दस साल पहले ही खो चुके थे और बाप होने का कौन सा फर्द निभाया है तुमने? पूरी जिन्दिकी शराब और जुए में निकाल दी तुमने और रही बात तान्या की वो तुमसे उतनी ही नफरत करती है जितनी की मैं तान्या तुमसे मिलना नहीं चाहती है शेकर जाओ यहां से देखो रोईनी, मैंने जिन्दिकी में बहुत गलतिया किये हैं, लेकिन आप गुनकल्टी को सुधारना चाहता हूं, मुझे माफ कर दो, मुझे सिर्फ जिन्दिकी में एक मुका देदो, मुझे पर भुरोसा रखो, मुझे पर नहीं, तो हमारे उस प्यार पर जो हम दोनों न ये प्यार और भरोसे की बाते ना करोना तो ही अच्छा है, पर रोईनी, एक बार मेरी बात तो सुन दो, बस करो शेखर, बस करो, अब भौत हो गया, तुम जाओ यहां से, और भूल जाओ कि तुम्हारी कोई बेटी भी है, लेकिन रोईनी, मेरी बात, जल्द से जल्द घर पॉचना पड़ेगा ने तुम्हारी जान से मार देंगी, अरे तुम्हारी मतलब हमाद में डॉप कर दूँगा, ओव्यस्ली, तु ही डॉप करेगा, और उनकों करेगा, यह बिस्तर में रहके डॉप करेगा, जल्दी उठ, जल्दी उठ, चल, बाय, माम, यह मेरा दोस्त है, हिटेश, चुप बिल्कुल, तो यह सब चलता है तेरा कोचिंग के बाद में, नहीं माम, वो एक्चलिए अज गिर्टार क्लासिस में लेट हो गया था, तो इसलिए इसने कहा कि यह मुझे डॉप कर देगा, अब तो जूट भी बोलने लगी है, ता कि तू वहां से कितने बज़े निकली थी, क्या कर रहे हैं इस लड़के के साथ में, देखिया अटी जी, आप जैसा समझ रही है, वैसा कुछ भी नहीं है, अब तू समझाएगा मुझे, मैं अच्छी तरह जानते हूं तुम जैसे लड़कों को, अपने बाप के पैसों पर बारे हम बोलने की जरूत नहीं है, चुप चुप सुन रहा है, उसका मतलब यह नहीं कि आप कुछ भी बोलेंगे, हितेश, यह क्या बत्तिमीजी है, तेरी हिमत कैसी मेरी मुझे इसरासे बात करने की, अब तानिया, बस, मुझे कुछ नहीं सुनना, तुझे क्या लगता है तुम मेरे सामने मेरी मॉम की ऐसी इंसल्ट करे और मैं सुनती रहूंगी। निकल जाए ऐसे, और तुबारे मुझे कभी मत मिलना। दतने ही। कितनी बार मना किया है शेखर तुने कि यहां मत आया करो मैं तुम्हारा साया भी अपनी बेटी पे पंडे देना नहीं चाहती जाओ जाओ यहां से कितनी बेटी बेक्वार यहां से वार मैं तुम्हारा प्रिवे लिए लुक्त ध्यार class A कितन LAKE झाल झाल यह प्रकेस listen to the तान्या तान्या उठो बिटा पुन देखेजा सब्सक्राइब मुट मॉर्री और अबच्छा सब्सक्राइब आपस्टी अपड़ियो पूम पूम देखेचे पूम इसे फ्रेशना पोजा, आज मैंने तेरे लिए तेरा फेवरिट ब्रिक्फर्स्ट मिनाया है, thank you. जल्दी आना हा? हितेश, क्या है? मुझे तुछ से कोई बात नहीं कर दी है. तन्या, प्लीज फोन मत काटना, प्लीज. तन्या, प्लीज देखो, I'm so sorry. मुझसे गलती हुई है. मैं, मैं माफी मागूँगा आणटी जीसे, मैं पैर भी चूलंगा उनके. यार, वो माबाप का नाम ले लिया, तो बर्दाश नहीं हुआ. देखो, मुझसे गलती हुई है, तो मैं guilty feel कर रहा हूँ. और तेरा गुस्सा जायज है, मैं अपने पैरेंट्स के इंस्सल्ट बर्दाश नहीं कर सकता, तो तू कैसे करेगी? देख, मैं सारी गलतियां मानने को तयार हूँ, पर तू ऐसे नाराज मत हो मुझसे. अच्छा सुनना, मैं तेरे घर आ रहा हूँ माफी मांगने के लिए अँटीजी से. नहीं, नहीं, घर आने की सरुवत नहीं है. मतलब तूने मुझे माफ नहीं किया? माफ करती तो नहीं, लेकिन तूने बात इतनी समझदारी वाली की है, इसलें माफ करना पड़ा. और वैसे भी, आज मैं हैपी रहना चाहती हूँ, क्योंकि आज मेरा बर्देन. तू मुझे घर आने से माना क्यों कर रही है? क्योंकि आज मौब घर पे है, बहुत अच्छे मूड में. तुझे देखकर कहीं, उनका मूड खाराम न हो जाए. तू किसी और दिन आ जाना माफ ये माफ ये. अच्छा सुनना, तेरा बड़्डे है ना? तो हम साथ में मिलकर सेलिबेट करते हैं ना? ठीक है, गिर्ड़ा क्लासिस के बाद मिलती है तुझे. अच्छा ठीक है, अच्छा सुनना, हैपी बड़्डे. थांक गोड तुझे याद तो आया. ऐन्यमें चला में रखती हूं, मुझे बहुत लेट हो रहा है, शाम को मिलती हूं. अच्छा, लव यू. ये ले, तेरा गर्मा गरम, पास्ता. वाओ, मौँ. इस अमेजिंग, बहुत टेस्टी है. अच्छा, तानिया बिटा, कल के लिए सौरी. मॉम, आप क्यों सौरे बोल रही है? मैंने कुछ जादा ओवर्य किया ना. वो क्या है ना? खल शेकर आया था, तुमसे मिलने. और उसी के बाद से मेरा थोड़ा मूंड आफ था. अब, तानिया, देख बिटा, मैंने इचाती कि जो गलती मैंने की है, वो तू भी दोराए. तानिया मुझे हितेश से कोई प्रॉब्लम नहीं है. मैंने भी तेरे पापा से बहुत प्यार किया था. अपने पापा के अगेंस जाकर उससे शादी की. तेकिन उसका नतीजा क्या निकला? मैं आज तक उसकी सजा भुगत रही हूँ. यह प्यार व्यारना तानिया, यह सब फिल्मी बाते हैं, बेटा. तो इनसे जितना दूर रहेगी ना, उतना अच्छा है. Don't worry, mom. मैं आपके खिलाब जाकर कुछ नहीं खरूंगी, I promise. और वैसे भी, जो इनसान आपकी रिस्पेक्ट नहीं कर सकता, उसकी मेरी लाइफ में कोई जगा नहीं है. फिर चाहे वो हितेश हो, क्या पापा, मेरी प्यारी बेटी. आज तुम्हारे बेसिक कोट्स कंप्लीट हो गया है. अब मैं तुम्हें F, मेजर कोट्स प्ले करना सिखा हुगा. फड़सा टिपिकल है, मुझे तू. Thank you. जी, अंकर. हाँ. तो F कोट्स है थोड़सा टिपिकल है. तो ध्यान से देखना. सबसे पहले हम फर्स्ट फिंगर को फर्स्ट रेट पर रखेंगे, जिससे B और G स्ट्विंग को प्रेस करेंगे. Tania, फोन फोन अठालो, शायद कोई इंपोर्टेंट बात हो. अचली, आशिश अंकर, आज मेरा बर्दे है, इसलिए फोन आ रहे है. आज तो वारा बड़े है? Happy birthday, Tania. Thank you. चलो, अब भी वापस गिटार पे आते हैं, okay? किया है, अचली... अचली, मेरे वाश्रूं होग कर आते हुद घूस्ट तो मिनिट्स, ऐला ब बात रहा है! आलो, अभी भी गटार क्लासिस में वह, आधे गन्टे में फ्री हो जाओंगे! अरे यार आज तो कम से कम गिटार क्लास मच जाती सुनना मैं भी घर पर हूँ वाज अब तो फ्री हो जाएगे तो मुझे बता देना तभी मैं घर से निकलूँगा ओके बाई हलो, केक शॉप जी भाया मुझे एक केक और गरना था केक ना गिटार की शेप का होना चाहिए और वो भी चॉकलेट ब्राउनी शाम तक हो जाएगा आप लिखिए हैपी बर्दे माई डॉल तान्या थांक यू बाई बिटा बाई बाई तनिया हाँ तनिया हलो कहा है तू में ज़स्ट फ्री हुई तू फ्री हो गई? हाँ ज़स्ट फ्री हुई तू ठीक है मैं दसमन में आता हूँ ठीक है चल दिया अच्छा ठीक है अच्छा ठीक है यह लड़की भी ना पता नहीं कहा रह गई है बिबकुल केरलेस हो गई है इसको कुछ पड़ी ही नहीं है आशिष को फोन करती हूं अरो इनी जी अब तक घर नहीं पहुंची है पता नहीं कहां रह गई इस लड़की को ना बिल्बकुल पड़ी है उसके दोस्तों से पूछा हां हां मैंने तब से पूछा किसी को उसके बारे में कुछ पता नहीं है देखो तुम टेंशन मतलो मैं भी आता हूँ वह पर हां हां प्लीज ठीक है अब ही रोहनी जी है जी आपी ने कॉल गिया था हां जी वो मेरी बेटी ता नहीं प्लेटी ता नहीं है तानिया भी तक घर नहीं आई है ऐसे पहली बार हुआ क्या नहीं पहली भी कई बार लेट आती थी लेकिन आज जितना लेट हुई हो इतना कभी नहीं हुई और सर आज तो शाम से ही उसका फोन स्विच्ट ओफ आ रहा है को पोली से कौन है जी यह आशी शै ताना पिछले एक महीणे से इनिसे इस गिटार सीक रही है जिस स्कूल में मैं पढ़ाती हूं आशी दो शीष बहां पर म्यूजिक सिखाते हैं便 dla तान्या के एन्वल फंक्शन के लिए आशीश यू से गिटार सीखा रहे थे, ये मेरे कलीग हैं तो मैंने सोचा कि तान्या को क्यों ना इन ही के पास गिटार सीखने के लिए भेजा जाए ताह रहते हैं आप? जी सर गनेश को लाठी अच्छा ये बताईए, तान्या आपके घर से कितने भई निकली थी? यही सर कोई लगबग पांच बजे लगबग नहीं, सही सामय बताईए जी सर पांच बजे निकली थी, वैसे तान्या के क्लास का टाइम साड़े चार से साड़े पांच होता है और आज वो चार बजी घर पर आगी थी, शायद उसकी कॉलेज से जल्दी छुटी हो गई थी और फिर वो पांच बजे चली गी थी, सर वैसे उसने बताया कि आज उसका बड़्डी है तो मैंने उसे रोका नहीं सर और फिर वो चली गई पर एक्चुली मैं सर उसके मुबाइल पर बार बार फोन आ रहे थे तो मैंने पूछा तो उसने बताया कि उसके फ्रेंड्स लोग उसे विश करने के लिए कॉल कर रहे है पर सर मैंने एक चीज़ मोटिस की एक नंबर से बार-बार कॉल आ रहा था किसी हितेश नाम से हितेश? हाँ हितेश क्या आप जानती है हितेश को? जी वो तानिया कल रात को उस हितेश के साथ आई थी पहले कभी भी तानिया किसी लड़की के साथ घर नहीं आई है तो मुझे उसको देखकर गुसा आ गया और हम दोनों के बीच में कुछ कहा सुने हो गई कहीं गुसे में आके उसी ने तो तानिया के साथ नहीं कुछ इस हितेश का मोबाइल नंबर या अड्रेस है आपके पास? नहीं सर मेरे पास नहीं है अच्छा रोहिनी जी आप यह बताईए आपको किसी और पर शाक है या किसी से कोई लडाई जगडा हाँ सर शेखर शेखर मेरे पती हैं मतलब मेरे पती थे दस साल पहले हमारा डिवास हो गया और कल आया था को तानिया से मिलने लेकिन मैंने उसे अंचे मिलने नहीं दिया कहीं नहीं शेखर ने तो नहीं फुस्समें आके तानिया के साथ हाँ सर, शेखर. आज वो मेरे घर पर भी आया था कि आप? मैं शेखर हूँ, तान्याशाव हूँ, तानिया आप कि यहीं गिटार सीखती है जी हाँ मेरे ही सीखती है तान्य होगी इससे में जी नहीं अभी तो थोड़े पहले निकल गी है किती दिर पहले है यह पी दस पंदा मेले को अरे सब अंदर तो आई है ने ने फिर कभी उसके हाथ में कोई गिफ्ट था जो तान्य को देना चाहता था पर तब तक सब तान्य जा चुकी थी यह शेखर का एड्रेस है अपके बास? जी जी वो पुलाच पतना गर में रहता है यादव यह हितेश और शेखरो दोनों का रेस्ट करो और अशिश तुम्हें भी हमारे साथ पुली स्टेशन चलना होगा पर सर मैं क्यों? देखिए तान्या को आखरी टाइम आभी ने देखा था तब तक आपको पुलीस कस्टेडी में रहना होगा सर मैं सच बोल रहा हूँ मेरे घर में CCTV लगा हुआ है आप चाहे तो फुटेज चेक कर सकते सर चलिए जी सा सर यह जो बाहर CCTV लगाना उसकी फुटेज ही है सर यह चोडी होने के डर से मैंने यह CCTV लगवाया था घर वाले सब गाहों में रहते हैं और मैं सारा दिन स्कूल में रहता हूँ तो घर पर कोई रहता नहीं इसलिए मैंने यह लगवाया यह तानया और शेकर के जाने के बाद आप भी कहीं भार गए थे? हाँ सर मैं मार्केट गया था ग्रोशरी का सावान लेने अचा यह बताईए आप रोहिनी को कब से जानते हो? जी जब से स्कूल जोइंग किया है लगबग छे मीना बहुत अच्छी दिल के हो रहते है सर सबसे गुल मिल के रहती है किसी से कुई नोग छपनी है इससे पहले आप कहा रहते थे? जी बुलंच शेर वाक एक स्कूल में जॉब करता था तो यहां पर अच्छी सेलरी मिली तो यहां पर आ गया ठीक आशी जी यह सीसी टीवी फूटज पूली स्टेशन बेज देगा जी सर, ओके सर, हितेश और सेखर दोनों गर पे नहीं मिले या? जी, मैं हितेश के घर पे गया था, तुम्हां उसके पापा मिले उन्होंने बताया था कि हितेश को उन्होंने किसी काम से गाजयाबाद बेजाए और शेकर के घर पे ताला मिला है और उसी जब पूछा, तो उन्होंने बताया, वो सुबह से गाए बैं सर, कहीं ऐसा तो नहीं है कि तानिया अपने बॉइफरेंड के साथ भाग गई हूँ ममने अगर तो कुछ भी हो सकता यादव जी, क्या पता वो आकई किसी मुसीबत में हो जब तक वो मिल नहीं जाते हम कुछ भी अजियूम नहीं कर सकते मुझे इस केस से जुड़े हुए हर इंसान की हर एक जानकारी जाहिए ये तानिया, रोहिनी, हितेश और शेखर और ये टीचर, इस सब की कुंडले खंगा लो जी सर आप आपा मैं अभी निकलता हूँ, छीके बोल, तानिया कहा है? शर, मुझे नहीं पता वो कहा है जूट बोलता है, उसमें आगरी बार तेरे सी बात की थी और उसके बास उसका मोबाईल स्वीच ओफ आरा है बोल, कहा रखा उसे? सर, मैं सच कहह रहा हूँ, मेरा यकीन कीजिए मुझे नहीं पता हो कहा है यही बात सच है कि मेरी उससे बात हुई थी एक्शली मैं उसे पिक करने वाला था गिटार क्लासे के बाद और हम दोन उसका बड़े सेलिबेट करने वाले थे लेकिन जब मैं वहां पहुचा तो वहां थी ही नहीं मैंने उसका मोवाइल फोन ट्राई किया वो भी सुच्वाब बता रहा था सर मुझे लगा वो घर चली गी होगी मैंने सोचा उसके घर जाओ लेकिन तभी पापा का फोन आ गया और उन्होंने अर्जन काम से मुझे यहां भेज़ दिया पर तबसे मैं यही हूँ सर मैं सच कह रहा हूँ सर मुझे भी उसके फिकर हो रही है पता रही किस आल में होगी वो जब तक यह वेरिफाइब हो जाता कि सच बोला है तब तक यह पुलिस की कस्टडी में रहेगा चार सर मेरी बात तो तो चार तुम, कहां है मेरी बेटी? क्या किया है तुमने मेरी बेटी की साथ ? तब कहां गयब गया है उसे ? देखो रोह में शांत हो जाओ देखो शehkar, तुमहारी नाराजगी मुझ सी है तो मुझ पर गुस्सा निकालो अगर मेरी बेटी पर आज भी आई ना, तो मैं तुम्हे छोड़ूँगी नहीं देखो रोइनी, तान्या जी थी तुम्हारी बेटी है न, उतनी मेरी भी है मैंने उसके साथ कुछ नहीं किया है तुम मैं ऐसे नहीं बताऊगे रुको, मैं अभी पुलिस को फोन करती हूँ आ करो, पुलिस को फोन हलो, इंस्पेक्टर साब जी रोहनी जी सर, आरेस्ट किये जी इस आदमी को इसी ने छुपाया है तानिया को और जूट बोल रहा है कि इसने कुछ नहीं किया पूछिये इस से, पूछिये मेरी बेटी कहा है जो बे, कहां तानिया? वह! इस्पेक्टर साब, मुझ को नहीं पता मेरी बेटी तानिया कहा है और, सच क्यारो, मैंने कुछ नहीं किया अच्छा अगर तुमने कुछ नहीं किया तो पुलीसे भाग क्यों रहे थे। सर मैं डर गया था और मैं आशिष के घर तान्या से मिलने के लिए गया था क्योंकि यहां पर तो यह मुझे तान्या से मिलने नहीं देती थी तो मैंने सोचा तान्य से वहीं मिल लेता हूँ और मैंने जाने से पेरे तान्य वहाँ से निकल चुगी फिर मैंने सोचा चाहे कुछ भी हो जाए तान्य से मिल के जाऊँगा और मैं यहाँ पर आगया यहाँ पर आकर मैंने आपको देखा और फिर चुपके दे आपकी बाते सुन ली थी मैं अच्छा रोहिनी ती आप ये बताईए आपको किसी और परशाक है हाँ सर शेखर सर मैं डर गया था और फिर मैंने सोचे जब मैंने कुछ किया ही नहीं है तो मुझे डर कैसा और फिर मैं इस से मिलने के लिए यहां पर आया और इसको कहा कि आन्या जितनी तुमारी बेटी है उतनी मेरी भी है और जितना दुख तुमको है उतना मुझको भी है इस्पेक्टर साप, चाहे मुझे जेल में डाल दो, मुझे अफासी पर लगवा दो, लेकिन मेरी बेटी को ढूंद करना दो प्लीज, प्लीज स्पेक्टर साप, मेरी तान्य को ढूंद दो, इस्पेक्टर साप जी इस्पेक्टर, जी आपको हमारे साँ चलना होगा क्यों? क्या हुआ है? देखी हम एक लड़की की लास मिली है लास का पहचानना बहुर्किर है और हमें लगता है कि यह टाना जी लास है तो उष्णाकत के लिए आपको हमारासादा हमारे सा ли खालना होगा रिचैनल यार महा है डानिया दानिया तान्या तान्या मेरे मेटी तान्या ये कपड़े हो ज्वेलरी, लाश के पास से बराम दुए क्या ये तान्या की है? ये मेरे मेटी तान्या का मेरे मेरे तान्या देखिये रोईनी ची आप प्लीस रोहिए मत भगवान के आगे किसकी चली है? आशीश ये वो तान्या की एक महीने की फीस रोईनी जी आप मुझे शर्मेंदा कर रही हैं ये पैसे में कैसे ले सकता हूँ? अब तो तान्या भी इस दुनिया में नहीं है और अगर होती भी ना तो भी ये में पैसे नहीं लेता तान्या मेरी सिफ स्टुडेंट ही नहीं थी उससे भी बढ़कर थी होगा बच्ची की तरह थी वरी हो आप ये प्लीस पैसे रख लेजिए मैं ये नहीं ले सकता मुझे कुछ समझ नहीं या राशिश ताल्या यूप मचा लग ये सब देखे आप प्लीस रोईए मत आप आशू पहुच लेजे प्लीस मत से काम लेजे प्लीस आशिश ये तो तान्या का स्पेनर है नँए अरण नहीं ये तो मेरा है मेरी वाइफ ने को देखे इफ्ट किया था उसने बुला था कि जब भी कभी टेंशन में होना तो इसको स्पिंड कर लिया था पर मैंने ऐसा ज़ी तान्या के पास भी देखा था मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा आशिष मुझे मुझे हर चगे हर तरफ सिर्फ और सिर्फ तानिया दिखाई दी रही है देखियो मेरी जी इसा होता है आप प्लीज रोहिए मत आशू बहुष लीजे पीस आप बैठिये मैं आपके लिए चाय बना के लाता हूँ आशिष अब वाश्रूम कहा है अब रोहिणी जी वाश्रूम काफी दिनों से बंद है और बहुत गंदा है कोई नहीं आशिष में मैंनेज कर लोंगी यह साइड में अब जब तक वाश्रूमों के आई है मैं चाय बनाता हूँ जल्दी आएगा प्लीज तानों ना कहूंगा या रोहिणी कहाँ पर गई होगी है उन करता हूँ नहीं यार कहीं आसा नो रोहिणी बुरा मान जाए वेट करते हैं इस पर पात्रूम तो साफ लग रहा है अशीष नहीं आसे क्यों कहाँ आप कि जह में क्यों कि रुछ तो बनाता हूँ अँपवपवड़ बाद में अँपवड़ पर अठाइब है कि ऐपर कुछ ए लुवड़ करो दो आदो तो यहां पर ताला लगा हुआ है शेकर मैं मैं अशिष के गर पर हूँ मुझे यहां कुछ कुछ कड़बर लग रही है शेकर तुम जल्दी आओ रोईनी जी जल्दी कीजिए चाहे ठंडी हो रही है हाहा बस अशिष आरी हूँ हो गया करेंगा है करेंगे करेंगे भाइ मनदी थाँ भाइ अशिए वाइ अशिए तानियो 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 अजया अजया मैं आगई अगा और तानियो अजया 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 तानिया अजया चुप चुप अजया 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 चाहरू तुम दौनों मापेटी का इतनी लड़कियों को आज तक किंडे पुया लेकिन आज तक आज तक तक तुम दोना जैसा किसी ने मुझे परिशान नहीं किया इरिटेट हो गया हूं मैं आज इस तुम भी ना हम आप आझ चॉॉॉॉ हम आप आप नही ह问 है? इस नही हो आप अ हम उंद भे दिशे मैं रया ड़ को भी प्यार दो आगए पने प्याओ नही है जब भी किसी बेबस और लाचर लड़की को तड़ पाता हूना सुकून मिलता है मुझे पता है जब मैं दस साल का था था न तम मेरे माबब मर गए थे तम मुझे मेरे अंकल अपने साथ ले गए थे मुझे पर तरस खाके नहीं मुझे घर का काम कराने के लिए और मेरी वो अंती मेरी वो अंती तो उससे भी जाधा जालिम थी मुझे खाना कम भार जाधा किलाती थी और उसकी वो चार बेटिया थी तो उमर में मुझे बड़ी देकिन जब देखुआ मुझे पर हसती रहती थी मुझे परिशान करती रहती थी और एक देख नोने मुझे स्टोर रूम में बंद कर दी थी तो दिन तक में स्टोर रूम में बंद कर रोता राट चिलाता रहा लेकिन कोई लिया आँ मैं टर गया थी लेकिन कोई लिया अर फिर रोते रोते शुथयों शुग्या कोज़ ने अगे खुए तो मेरी एक कजर मेरे सामने ख़ईती और मेरे पर हस रही थी मुझे बहुत गुस्टा आया, मैंने पॉस मेरा कपत्र उठाया और उसके सर्पे मार दिया और उमर गई, और उसके बाद पिर दुख सिलिया ही पिर तीसे, पिर चौथी, सब को मार दिया मैंने पॉस्टा आया, मैं और उसके बाद मैं मांसे वाग गया मुझे लड़कियों को तडपाने का चुनू जबार हो गया और मैं जब भी किसी शहर में जाता तो तेरी जैसी लड़कियों को किटनेप करता और तडपाता था और लगता कि पकड़ा जाओ तो भाग जाता था यहां पर भी तुम्हें कर रहा था यहां दे तुम्हें वो पिछले महीने शहर से एक लड़की काया वह भी थी यहां दे अरे टीवी पर आया था ने उस पर शेवानी नाम था उसका मैरी तो किटनेप किया था उसे अरे जिसे तुम लोग समझ रहे थे वो तान्या की लाश है सब कुछ अच्छा चल रहा था सोचा था कुछ दिन और मजे लूगा लेकिन मुझे उसे मार रहा पड़ा पताये किस की बजे से पताये किस की बजे से तेरी इस देव को फ्रेटी की बजे से यह उस दिन आदे घंटा पहने आगे जिए अव्णब, यह अव्णब को बड़ा झाँ मेरा कि बड़ा झाँ मेरेम बड़ा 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 मेरी मेवे नाव झाँ, बड़ा जब दबाजी में मैं उस लड़की को बेहुष करना भूल गया पता नहीं था कि तान्या गेट पे होगी लेकिन जब गेट खोला तो ये ये निकली मैं उसे बेहुष के विला इसे गेटार सिखाने पैठ गया सुचा जब ये चली जाएगी तो उसे फिर बेहुष कर दूँगा लेकिन इस बेफुब लड़की ने सब गडबड कर दी बाथरूम जाकर तान्या जल्दी बारा हो मुझे मार्केट जाना है हाँ अंकल बसाई अ आशिश अंकल वह बाजवाले कमरे से कुछ आवादे आ रही है कोई है क्या वहाँ अरे नहीं वह कमरा काफी दिनों से बंद है न तो चुआ बिल्ली होगा अच्छा अंकल मैं चलती हूँ वह क्या है न आज मेरा बर्द है तो ममी ने कहा ता कि जल्दी आना हम बाहर जाने वाले इसलिए मैं कल आ जाओंगे टाइम पर सुरू कल टाइम से आजा ना जी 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 बाई बिटा बाई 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 मुझे लगा कि तानय सबको बता दी थी फिर मैंने इसको किड्नेव करने का प्लान मनाया शेकर के जाने के बाद मैं इसके पीछे गया जहां यह इतने इशका बेट कर रही थी और तानया तुमारी मॉम आई है घर पर बैठी है पता नि क्या हुआ है रोई जा रही है रोई जा रही है पता नि शायद तो मारे डैडी ने कुछ कह दिया होगा तुम ज़ाओ मैं दस मिड में आता है हाँ और उन्तिन जब तान्या घर पर वापस आई तुम बेने थोड़ी बेर के लिए अपने मोबाइल से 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 डीवी कैमरे आफ करती है ताकि जब पुलिस चानवीन करें ना तो इस पोटेज को दिखा करें में बच सको और वेसा ही हो और वेसा ही हो तान्या घर पराई उस्दिन मॉम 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 अर्शंकल मॉमकार मॉम आप पस्किले हो मॉम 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 मॉ मॉ जब पुलिस सान्मीन कर रही थी, तो मैंना उस लड़की को मार दिया हुँ़की को मैंने उस लड़की की लाज पर तान्या के कपड़े और गहने पेना दिये और उसके सद को कुचन लिया और जंगल पर ठैक्टी ताकि तुम लोग उसे तान्या की लाज समझो और वेसा ही दुआ स्मार्ट उन्या में मुझे तुम तुमलों को भी मारना बड़ेगा क्या जरते ही तुम्हे बात्तुर में जाने की क्या जरते ही क्या जरते ही जो, पुपवह, पुपवह, पुपवह! माम, उड़े, अचीश्यष्यष्यष्यष्य! अचीश्यष्य! माम, इच्ववह! यह पड़ेकिस्को? दो, तेरी पोल खोल चुकी है, जुट बोले का कोई फाइदा नहीं है, हमें सब सच पता चल गया है, तेरा नाम आशीश नहीं, बल्कि शानू, उर्फ शैनवास. यह है न, तुझे क्या लगा, फुली सो रही है, हमें तो उसी दिन शक हो गया था, जिस दिन CCTV फोटेज देखा था, ठाने में जाकर जब दुबारा CCTV देखा, तो उसमें कुछ मिनट का गया था, मतलब साफ था, कि CCTV कुछ देर के लिए ओफ किया गया था, फिर तेरे बारे में चान भी शुरू की, तेरे बारे में सब पता कर लिया, तेरी पूरी कुंडली है हमारे पास, एरेस वरन का इंतजार कर रहे थे, कि तब ही शेखर वहाँ आ आगे हाँ, शेखर, जब तू रोईनी को अपनी कानी सुना था ना, तब मैंने फोन के ओपर सब कु सुन लिया था, क्योंकि रोईनी ने भीना फोन कट किये हुए, अपने पर्स में रख लिया था, मुझे नगा, किताने सबको बता देगी, फिर मैंने इसको किट लेव करने का प्लान बनाया, और मैं तभी पुलिस के पास चला गया, बहुत मज़ा आता ना तुझे लड़कियों को तड़ पाने में, अब देखना, जब खुद तड़ पेगा तो कैसा लगेगा, पेचले रोईनी, तानिया, आज मैं तुमसे प्रोमिस करता हूँ, कभी श्राप को आत नहीं लगाँगा, और तुमको कभी अकिला नहीं छोड़ूँगा, कभी नहीं, कर देखने में, जया करता है।